नमस्कार के साथ में जय शंकर, जय श्री कृष्णा, जय गुरु। और ये क्रम जो है हमारा Nitya Nutan पुस्तक स्वामी श्री ईश्वरानंद गिरी जी महाराज की, उसके चौथे अध्याय जिसका शीर्षक उन्होंने Pashupati दिया, उसमें सीधे सीधे प्रवेश करने के पहले पहले बहुत शीघ्रता से ये आप तक बात पहुंचाते हुए कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Link है पहले के अध्यायों के भी, तो अगर आप चाहेंगे तो उनका लाभ आप वहां पहुंचकर ले सकेंगे। तो Paraagati था पिछला वाला अध्याय, और ये जो चौथा अध्याय है इसका शीर्षक है Pashupati. तो Pashupati तो आपको पता है कि शिव जी को आ, का नाम है, और PashupatiNath जी का बहुत प्रसिद्ध मंदिर नेपाल में है भी, आपको पता है। पर यहाँ ये संदर्भ महाशिवरात्रि पुण्य तम पर्व के साथ में संबोधन हो रहे थे, इसलिए भी आ, उनको आवाहित किया गया होगा, किया गया था, ऐसा कहते हैं। इतनी बात प्रारंभ करते हैं। महाशिवरात्रि पुण्यतम पर्व का पुनः एक बार हम स्वागत कर रहे हैं, प्रतिवर्ष करते हैं। प्रतिवर्ष तत्परता से इस पर्व का व्रत लेकर अनुष्ठान करते हैं, पूरे दिन और पूरी रात, क्योंकि ये ऐसा त्योहार है जिसमें धर्म का सर्वस्व आ जाता है। महाशिवरात्रि पर्व के महात्म्य और अनुष्ठान क्रम में मानव भारत की समग्र अध्यात्म साधना की कहानी प्रतीक रूप से कही गई है। इस वर्ष की महाशिवरात्रि की विशेषता और भी बढ़ गई, क्योंकि ये भारत स्वतंत्रता स्वर्ण जयंती का वर्ष है। स्वतंत्रता विचार और शिव तत्व विचार का संगम एक अत्यंत सुंदर दार्शनिक उपलब्धि है। इसी पर थोड़ा हम ध्यान देना चाहते हैं। इसके लिए केवल 50 वर्ष की भारतीय प्रवृत्ति को देखना मात्र पर्याप्त नहीं है। भारत एक प्राचीन सभ्यता संपन्न देश है, हजारों साल से ये जी रहा है। इसके सारे इतिहास को देखें तो भारत स्वतंत्रता आंदोलन और उपलब्धि का कुछ अनुमान हो सकता है, क्योंकि इस पवित्र भूमि पर जब से ऋषियों ने सभ्यता संस्कृति की नींव डाली, ये देश बंधन मुक्ति को परम लक्ष्य मानकर चल रहा है। बड़े राक्षसों का आक्रमण हुआ था, हिरण्याक्ष, हिरण्यकश्यप आदि पौराणिक व्यक्तियों की बात छोड़ भी दें, प्रथम इतिहास रामायण के अनुसार भगवान श्री राम का अवतार राक्षसों के अत्याचार से पीड़ित भारत को मुक्त करने के लिए ही था, चाहे वे राक्षस रावण जैसे विप्र कुल में ही पैदा हुए हों।
उसके कम से कम पांच हजार, पांच हजार साल के बाद श्री कृष्ण आए। तब तक बहुत से राजकुल के शासक राक्षस बन गए थे। इनकी कलुषित राजनीति और अधार्मिक गठबंधन से सारे राष्ट्रीय जीवन में जहर फैल गया था। इसका उपचार करते करते आखिर में श्री कृष्ण को महाभारत युद्ध को स्वीकारना पड़ा और उसके कुशल संचालन से पांडवों के द्वारा पुनः तत्र श्री विजयो भूति ध्रुवा नीति, इससे युक्त भारत की स्थापना श्री कृष्ण ने की। यह भारत का अर्वाचीन इतिहास है। ऐसे कितनी बार स्वतंत्रता संग्राम में ये देश उतार चढ़ाव से गुजरते हुए चला आया। इन सदियों के अनुभव से भारत ने सत्य का उद्घाटन किया। यतो धर्मस्ततो जय, इस सिद्धांत को विजयी पक्ष की कुंती और पराजित पक्ष की गांधारी दोनों ने महाभारत काल में स्वीकारा। उसी कसौटी पर राष्ट्र परीक्षण किया गया था। अब भी ऐसा होना चाहिए। इसके लिए योगेश्वर कृष्ण और धनुर्धर पार्थ का धर्म में दृढ़ निष्ठा और आपस में अटूट मैत्री से जुड़ जाना एक प्रतीक है। नर नारायण का साहचर्य धर्म स्थापन के लिए ही होता है। नारायण तो अच्युत है, कभी स्खलित नहीं होते। नर ही कभी कभी कमजोर पड़ जाता है। तब तब श्री विजय भूति नीति, ये चारों संपत्ति मानव समुदाय से लुप्त हो जाती हैं। ये पहचान है कि हमारी स्वतंत्रता वास्तविक है या आभास मात्र। कुछ सप्ताह पहले जब कड़ाके की सर्दी पड़ रही थी, अखबार में दिल्ली का एक समाचार प्रकाशित हुआ जिसमें कहा गया कि जैसे शीत तीव्र होता है, छोटे-छोटे अपराधों की संख्या तेजी से बढ़ जाती है। फुटपाथ पर जीवन निर्वाह करने वाले अपराधी पकड़े जाते हैं और चोरी को कबूल करके सहर्ष जेल चले जाते हैं, क्योंकि वहां उनको ठंड से बचाव तो है। समाचार देने वाला संवाददाता ये टिप्पणी करता है कि स्वतंत्रता का निसंकोच त्याग हो जाता है जब वो जीवन निर्वाह में अपेक्षित ऊष्मा दे नहीं पाती। इस पर हम कई दिनों से विचार करने लगे कि 50 बरस स्वतंत्रता के बाद भी राष्ट्र में ऐसी स्थिति क्यों? हम किस बंधन से मुक्त होना चाहते हैं? कैसे? पैसे से? उत्पादन होते हुए भी इतने लोग गरीब क्यों? लगता है कि बाहरी समृद्धि और प्रयास के साथ आंतरिक संपत्ति और साधना की भी जरूरत है, तभी स्वतंत्रता सार्थक और सुरक्षित होती है। इसी तात्पर्य से गुरुजनों ने कहा, कर्म में योग को लाओ या योगस्थ होकर कर्म करो, तभी श्रेय मिलेगा, अन्यथा अधिक से अधिक प्रिय के रूप कुछ हाथ लगेंगे और देखते देखते वे भी हाथ से निकल जाएंगे। असुरों के जैसे हम भी भौतिक विज्ञान की अद्भुत शक्तियों का प्रयोग कर भोग्य पदार्थों को एकत्रित करने में लगे हैं। इससे हमारा बंधन बढ़ता जा रहा है, आंतरिक असंतोष वृद्धि है। इसके कारण बाहरी आतंक भी व्यापक रूप से फैल रहा है। लगता है हम स्वतंत्र जीवन लक्ष्य की विरुद्ध दिशा में जा रहे हैं। शास्त्र में कहा है, पाशबद्धो भवेत् जीवः पाशमुक्त सदाशिव। आदमी कितना भी संपन्न क्यों ना हो, जब तक जीवत्व रहेगा कुछ न कुछ पाश बंधन होगा ही। समस्त पाशों से मुक्त तो केवल सदाशिव तत्व है। अतः स्वतंत्रता का वास्तविक मूल शिव ही है। जीव की साधना किसी न किसी प्रकार से उस शिवत्व की ओर जाना है, उस शिव तत्व को स्पर्श करना है जो कृपावश मनुष्य की बुद्धि में ही केंद्रित है। ईश्वर सर्वभूतानाम हृदय शेर्जुन तिष्ठति। ईश्वर वही है जिसके पास में विश्व संचालन के सारे तार हैं, जिनके द्वारा जीव कठपुतली की तरह घुमाया जा रहा है। जीव भी चैतन्य होने से स्वतंत्र होकर कर्म करता है, इच्छाएं रखता है, दृष्टिकोण अपनाता है, पर रस्सी में खूंटे बंधे बछड़े की तरह जीव की गति सीमित है। वास्तविक मुक्ति के लिए पशुत्व को छोड़कर ऊपर आत्मस्तर में स्थित होना पड़ेगा। पशु यदि अपने स्वामी की ओर जाता है जिसके हाथ में पाश है, तो पाश बंधन ढीला हो जाता है। विपरीत जाता है तो गले में फांसी कसती जाती है। इसलिए बंधन मुक्ति के लिए Pashupati की उपासना उपाय है। Pashupati शिव की ओर हमें जाना चाहिए, पर ऐसा होता नहीं। महामाया का ऐसा प्रभाव है कि बड़े प्रभावशाली व्यक्ति, प्रबुद्ध विद्वान भी मोह में पड़ते हैं और शिव का विरोध करने लगते हैं। इसके दृष्टांत रूप में अनेक रोचक पौराणिक कथाएं हैं। महाशिवरात्रि की ही कथा को ले लें। ब्रह्मा जैसे महान व्यक्ति सर्जन की समस्त दिव्य शक्तियों से संपन्न शिव तत्व को नहीं पहचानने के कारण ज्योतिर्मय अनन्य अग्नि स्तंभ रूप से प्रकट हुए उस परात्पर शिव के ऊपर प्रहार करते हैं और उनके ऊपर अपनी विजय को प्रमाणित करने के लिए झूठी गवाही का आश्रय लेते हैं। इस अहंकार और क्रोध के अलावा ब्रह्मदेव की काम विडंबना का भी दृष्टांत है। जब संध्या देवी की सृष्टि हुई तो ब्रह्मा उसके सौंदर्य से मोहित होकर मेरी पुत्री है जानते हुए भी उससे समागम करने की चेष्टा की थी। अधर्म से भयभीत संध्या हरिणी रूप से आकाश में दौड़ने लगी तो मृग रूप से ब्रह्मा पीछा करने लगे। तब सर्वनियंता सदाशिव के पिनाक धनुष से छूटा बाण ब्रह्मा का शिरच्छेदन करने में प्रवृत्त हुआ। पुष्पदंताचार्य अपने शिव महिमा स्तोत्र में कहते हैं, देखो आज भी रात के आसमान में मृगशिरा नक्षत्र के पीछे बाण शल्याकृति आर्द्रा नक्षत्र राशि जा रही है। काम क्रोध के वशीभूत होकर जीव की गति स्खलित होती तो रुद्र बाण के त्रास से वो बच नहीं पाता, चाहे वो ब्रह्मा क्यों ना हो। भारत के वर्तमान शासक वर्ग और नेतागण के जीवन में नैतिक पतन के कारण देश खोखला हो रहा है। फिर भी हम शिव शिक्षा को स्वीकार के अपने में सुधार नहीं ला रहे हैं, रुद्र बाण से बचने का उपाय नहीं कर रहे हैं। इसलिए प्रसिद्ध शतरुद्री के यजुर्वेद मंत्रों के प्रारंभ में ये प्रार्थना है, हे रुद्र, आपका शोधनात्मक क्रोध शांत हो, उसको हमारा नमस्कार है। उस मन्यु के कारण उठे आपके धनुष बाण को नमस्कार है। उसको चलाने में उद्यत आपकी दोनों भुजाओं को नमस्कार है। वे कल्याणकारी हों। भगवान को आशुतोष कहते हैं, शीघ्र संतुष्ट हो जाते हैं नमस्कार मात्र से। पर यहाँ नमन का अर्थ केवल हाथ जोड़ना नहीं, जीव को शिव से जोड़ना है। जिस अहंकार के कारण मानव उद्दंड और नम्रताहीन खड़ा है, उसको झुकाना है, शिव चरणों में अर्पित करना है। ये सबके लिए सरल नहीं है। ये एक आध्यात्म साधना है जो समग्र जीवन को प्रभावित करती है। भगवान ने कहा, येषां त्वन्तगतं पापम जनानां पुण्य कर्मणाम ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते माम दृढ़व्रताः। जिनके पाप का अंत हो चुका हो, जो पुण्य कर्मों से शोभित हो, ऐसे सज्जन ही दृढ़ता पूर्वक धर्म व्रत धारण करके मानापमान आदि द्वंद्वों से ऊपर उठकर मेरा भजन कर सकते हैं। गीता के सातवें अध्याय के अट्ठाईसवें श्लोक में कहा, इस महत्वपूर्ण कथन में प्रासंगिक दो बातें हमें मिलती हैं। एक, हमारी जीवन गति ईश्वर विरुद्ध क्यों होती है, और दूसरी, ईश्वरोन्मुख गति को किस प्रकार संभव और तीव्र कर सकते हैं। प्रत्येक बात में दो दो प्रस्ताव यहाँ दिए गए हैं, इनको थोड़ा विस्तार से समझ लें। पहली बात है, यदि शिव विमुखता को रोकना हो तो पाप आचरण बंद करना है और शीतोष्ण सुख दुख मान अपमान आदि अनिवार्य द्वंद्वों से विचलित नहीं होने का अभ्यास करना है। ये दोनों दोष जहाँ दिखाई देते हैं वहाँ हम अनुमान कर सकते हैं कि बाहर से कितनी भी पूजा पाठ हो रही हो, उस जीवन की गति शिव विमुख ही है। इसमें प्रसिद्ध उदाहरण लंकेश रावण का है। रावण वेद अध्ययन में और देवाराधन में निष्णात था। भुजा और बुद्धि दोनों के बल से सबको अपने अधीन करके रखा था, पर स्वयं बुरी वासनाओं का दास बना। उसके वध के लिए श्री राम को विशेष दिव्य अस्त्रों की आवश्यकता पड़ी तो विश्वेश्वर की आराधना करके पशुपतास्त्र साक्षात शिव से प्राप्त किया। उसके बाद राम ने अपने आराध्य से पूछा, क्या रावण जैसे शिव भक्त को वध करना मेरे उचित है? तब महेश्वर प्रसन्न होकर बोले, राम, इसमें तनिक भी संकोच नहीं करना। कामासक्त होकर इसने वैदेही का हरण किया। देव ब्राह्मण पीड़न में निरत असुरों को सदा आश्रय और बल देता है। उन अधर्मियों से धरती को मुक्त करने के लिए इसका वध आवश्यक है। रावण की सारी भक्ति और शक्ति को पाप आचरण दोष ने अंदर अंदर खा लिया। इसका पतन निश्चित है। तुम सरलतया इसको गिरा सकते हैं। यही शिव शिव संकल्प है और हुआ भी वैसा ही। ये जीवन एक सत्य है कि कोई भी मनुष्य संपूर्णतया पाप मुक्त नहीं होता। उसके अंदर पुण्य की संभावना अक्षुण्ण रहती है। ठीक निश्चय करने पर वो पुण्य पथ का अवलंबन ले सकता है। रावण की बुद्धि निश्चल निर्मल जब होती थी तब वो महसूस करता भी था कि शिव भजन होना चाहिए, पर हो नहीं रहा है। प्रसिद्ध शिव तांडव स्तोत्र में वो प्रलाप करता है, चाहे सोने के लिए चट्टान मिले या राजोचित तल्प, पहनने को मौक्तिक माला हो या सर्प का ही हार, शमशान की भूमि पर आसन हो या रत्नमणिमय पीठ, कुबेर जैसा मित्र हो या गजासुर जैसा दुश्मन, हे सदाशिव, आप सबको समानतया स्वीकार करते हैं। मैं भी अपने मन को समानता में रखते हुए ही आपका भजन कर सकता हूँ। ऐसा कब होगा मेरे स्वामी? ध्यातव्य यह है कि ऐसी आकांक्षा कभी-कभी उठती है तो भी उतने मात्र से साधना बनती नहीं है। द्वंद्व मोह की निवृत्ति के लिए तीव्र प्रयास होना चाहिए। गीता के अनुसार यही योग है जो हर कर्म में प्रयुक्त किया जा सकता है। समत्वम योग उच्यते। प्रत्येक साधक के लिए पाशुपत अस्त्र प्राप्ति का साधन भी यही है। योग शब्द का अर्थ साधारणतया पतंजलि महर्षि प्रतिपादित अष्टांग हठ योग ही माना जाता है, परंतु योग के विविध विशेष अर्थ होते हैं। शास्त्र के प्रसंग के अनुसार इन सभी वर्णनों में मन का प्रयोग सामान्य और प्रमुख है। पतंजलि महर्षि ने योग का लक्षण ही किया है, योग चित्त वृत्ति निरोध। सम्यक दृष्टि में मन का निरुद्ध होना तभी संपूर्ण और सार्थक होता है जब मन को उसके मूलभूत आत्मस्वरूप में लगाते हैं। इसलिए गीता में भगवान योगेश्वर तितिक्षा रूपी संयम योग बतलाकर आगे भजन के वर्णन में चले जाते हैं। अनित्य असुख इस शरीर को प्राप्त करके मेरा भजन करो। सहन करना सहायक मात्र है, मुख्य उद्देश्य समर्पण या सेवन का है। सारा जीवन शिव का सेवन बन जाए तो मुक्ति अवश्यम भावी है। ये सेवन एक ओजस्वी प्रक्रिया है जो संपूर्ण जीवन को आधार बनाता है। देहो देवालयः प्रोक्तः सजीवः केवलः शिवः संवित समुच्चेश्चैव सोहम भावेन पूजयेत। ये शरीर महादेव का मंदिर है, इसमें निवास करने वाला जिसको तुम जीव समझते हो वो वास्तव में विशुद्ध चैतन्य शिव है। अतः इसकी पूजा ज्ञानमय पुष्पों से ही संभव है। प्रत्येक मनोवृत्ति को अपने अंदर के साक्षी चैतन्य में अर्पित करना इस भाव से कि ये साक्षी निर्गुण केवल चैतन्य मैं हूं। इस विचार को गंभीरता से लें तो साधना के आदि से अंत तक सभी स्तर समझ में आ जाएंगे। सबसे पहली बात, इस शरीर को देवालय कैसे माने? ये कोई साधारण देव नहीं, महादेव है। एक राजा भी विशेष उपकरणों से मंडित महल में रहेगा, सस्ते मकान में नहीं। ये सारे उपकरण तुम्हें एकत्रित करने पड़ेंगे और उसके बाद मन के अंदर शिव का आह्वान करना उचित रहेगा। इस विषय में आचार्य शंकर का एक सुंदर श्लोक है, गांभीर्यम परिखापदम घन घृति ही प्राकार मुद्यत गुण स्तोमश्चात्मबलम घनेन्द्रिय चयो द्वाराणि देहे स्थितः विद्यावस्तु समृद्धिरित्यखिल सा मग्री समेते सदा दुर्गाति प्रिय देव मामक मनो दुर्गे निवासम कुरु। हे दुर्गाति प्रिय महादेव, आपके लिए दुर्ग के रूप में मैंने अपने मन को निर्मित किया। गंभीरता की खाई इसके चारों ओर है। अविचल धैर्य की अटूट दीवालें किला बनी है। उच्च कोटि के सशक्त अध्यात्म गुणों को सेना रूप से इसके अंदर व्यवस्थित किया है। इस किले में सुदृढ़ ग्यारह इंद्रिय रूपी द्वार मेरी आज्ञा से संचालित हैं। किले के अंदर राज परिवार और सेना के लिए दीर्घ काल पर्यंत पर्याप्त भोजन, योग्य शस्त्र वस्त्र आदि पदार्थों के भंडार रूप से उपासना की समृद्धि विद्यमान है। कृपा करके आप इसमें निवास करें। यहाँ काव्यमय रूपक के द्वारा मुक्ति उपायों का आद्योपांत प्रतिपादन है। इनके मुख्य बिंदुओं का संक्षिप्त उल्लेख इस प्रकार है। गंभीरता, मन रूपी किले की बाहरी और सर्वप्रथम रक्षा साधना। परिखा का अर्थ है चारों तरफ खोदना, मन की गहराई को सब प्रकार से सभी व्यवहार में प्रकट करना और उसको शास्त्रीय कर्म रूपी जल से भर देना। सच्चाई और तत्परता से शास्त्रविहित कर्मों को ही एक व्यक्ति करता है तो उसके मन में गंभीरता आ जाती है। हल्के क्षुद्र विचार अंदर नहीं उठते, बाहर से भी अधर्म की प्रवृत्ति प्रवेश नहीं कर सकती। समाज में सब प्रकार के व्यक्ति हैं, अच्छों के गुण से प्रेरणा लेनी चाहिए, पर बुरों के द्वारा उद्वेग या विक्षेप उत्पन्न नहीं होना चाहिए। ये दोनों गंभीरता से संभव होते हैं। मन की ऊपरी प्रवृत्तियों को लेकर ही चलते हैं तो विक्षेप होगा ही। एक गहराई में जाकर देखें तो विरोध का भी अर्थ होता है। विरोधी को भी शांत भाव से अपना सकते हैं। शायद जीवन की गहराई में कोई विरोध होता ही नहीं है। जैसे सागर के भीतर लहरों की हलचल, महापुरुषों के जीवन में देखते हैं कि किस प्रकार, किस अद्भुत प्रकार से उन्होंने अपराधी या विरोधियों को अपनाया। देवी द्रौपदी अपने पांचों पुत्रों की निर्मम हत्या करने वाले अश्वत्थामा को भी जीवन दान देती है, पर वही देवी चपलता में आकर दुर्योधन के प्रति अपमानजनक शब्दों का प्रयोग करती है तो अनर्थ का द्वार खुल जाता है। अतः हमें हमेशा गंभीर होकर ही रहना है, मजाक करते समय भी। दूसरा, धृति, धैर्यपूर्वक अपने नियत साधना मार्ग पर चलते रहना। इस गीता श्लोक में भगवान इसी को दृढ़व्रता कह आए हैं। इसको हठधर्मिता नहीं समझना। धृति एक युक्तियुक्त और शास्त्रोक्त पथ पर ही साधना बनती है, अन्यथा तमोगुणी हठ अनर्थ का कारण बन सकता है। न्यायात पथ प्रविचलंती पदम न धीराहा, कहते हैं राजा भर्तृहरि। ये प्रसिद्ध है, श्रेयांसी बहुविघ्नानि, श्रेय के रास्ते बहुत विघ्न आते हैं, उन विघ्नों से अविचल रहने की दृढ़ता वाला ही श्रेयो मार्ग को चुनता है। कठोपनिषद में भी कहा है, श्रेयो ही धीरो भी प्रेयसो वृणीते। धीर पुरुष ही श्रेय प्रेय दोनों का विचार करके श्रेयस को चुनता है। इसे मालूम होता है कि धीरता में दोनों गुणों का समन्वय है। विवेक बुद्धि और इष्ट साधना में डटे रहने की दृढ़ता। मनु महाराज ने इसी को धर्म का आधार मानकर अपने दस लक्षण धर्म वर्णन में धृति को सर्वप्रथम बतलाया। प्रकृत श्लोक में आचार्य शंकर धृति को किला कहते हैं। किले की दीवार सहसा उठ खड़ी नहीं होती, पत्थर के ऊपर पत्थर रखकर उसका निर्माण होता है और प्राय किला किसी ऊँचे पहाड़ी अगम्य शिलाखंड के ऊपर ही निर्मित होता है। अध्यात्म जीवन में सत्पुरुषों का संग ही उच्च अडिग शिला है, सहज विश्वसनीय नींव है। सज्जनों को प्रेरणा और आदर्श रूप से अपनाने पर साधक के अंदर धृति पैदा होती है। प्रारंभ में छोटे छोटे कर्मों में धर्म नियम को अपनाने का सरल व्रत लिया जाता है, उसके फल सफल पालन द्वारा साहस और मनोबल बढ़ जाता है तो और ऊँचे <clears throat> नियमों को निभाने में प्रवृत्ति होती है। इस प्रकार ये धैर्य का किला खड़ा होता है। तीसरा, अध्यात्म गुणों का संचय। ये महत्वपूर्ण अंग है। किले का सही प्रयोग करने वाली उसके अंदर की सेना है। आत्मबल पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए। मानविक स्थानों, स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स में मुख्यतया और साधारणतया सर्वत्र सशस्त्र सतर्क सेना को खड़े करते हैं ताकि कहीं से भी दुश्मन के आक्रमण को रोका जाए। दिव्य वृत्तियाँ ही सैनिक हैं। ओजस्वी और दीर्घकाल शिक्षण से सेना तैयार की जाती है और प्रबल अस्त्र शस्त्रों से उसको सज्जित करते हैं। साधक जीवन में अनेक अध्यात्म गुणों को श्रद्धा और तप के द्वारा प्राप्त करना चाहिए। चाहे कर्म योग या भक्ति योग या ज्ञान योग अपने को इष्ट हो, इन सब में उत्कृष्ट गुणों को संचित करने का निर्देश है। भगवत गीता में बारह, तेरह और सोलहवें अध्याय में इनका विस्तृत वर्णन है। भगवान कहते हैं, इन अमृतमय धर्मों का सेवन श्रद्धा एवं भगवत परता से जो करते हैं वे ही मेरे अत्यंत प्रिय भक्त हैं। केवल कुछ पूजा पाठ कर लेने से या भावावेश में आंसुओं की दो बूंद बहाने मात्र से भक्ति सिद्ध नहीं होगी। आपको भगवान अच्छे लगते होंगे, पर कभी आपने सोचा और परीक्षण करके देखा कि आप भगवान को कितने प्रिय लगते हैं। निर्बल के बल राम का गलत अर्थ लगाकर बहुत से साधक प्रमाद के गर्त में पड़े रहते हैं, इस आशा के साथ कि भगवान हमें छोड़ेंगे नहीं। भगवान स्वयं घोषित करते हैं कि जो जैसा मेरा सेवन करता है मैं भी उसको उसी प्रकार अपनाता हूँ। आपके भजन में जोर आएगा तो अध्यात्म गुणों के अर्जन से ही। ये प्रत्येक नर का पवित्र कर्तव्य है। शास्त्रकार पूछते हैं, आत्मा यत्ते गुण ग्रामे नैर्गुण्यम वचनीयता, देवा यत्तेषु वित्तेषु पुंसाम का नाम वाच्यता। आत्मगुणों का अर्जन स्वयं के ऊपर निर्भर होने पर भी मनुष्य यदि उनको प्राप्त नहीं करता तो निंदा का विषय बनता है, पर लोग केवल धन प्राप्ति से ही मनुष्य का मूल्यांकन करते हैं। दैव प्रारब्ध आदि अन्य कारणों को लेकर आने वाली धन प्राप्ति या अप्राप्ति में किसी का क्या गुण है, क्या दोष। महापुरुष कहते हैं कि लोभी धनार्जन में और कामी काम पूर्ति में जिस तीव्रता और परिश्रम पूर्वक प्रयास करता है, उस प्रकार आत्म प्राप्ति में लगे तो प्रत्येक व्यक्ति इस जन्म में मुक्त हो सकता है।
चौथा, विद्या सामग्री। या विद्या शब्द से उपासना अर्थ लेना चाहिए, जैसा वैदिक साहित्य में होता है। वेदों में यज्ञ आदि कर्मों के साथ उपासना का विधान है, जिसमें मानसिक व्यापार होता है। उदाहरण के लिए, यज्ञ आहुति के लिए पात्र में रखे घी को यजमान पत्नी देखेगी और भावना करेगी कि वो घी ही आयु है। ये विद्या या उपासना कही जाती है। या मुक्ति के प्रसंग में सारा जीवन ही यज्ञ है और आयु को घी की तरह शिवानल में आहूत करना है। प्रत्येक कर्म और प्रकृति को आहुति बनाना है। पहले ही कहकर आए हैं कि शरीर को शिवालय बनावे और बुद्धि की सारी वृत्तियों को पुष्प जिसमें अंतरात्म शिव की अर्चना हो, ये उपासना की समृद्धि है। इसी से साधक के भीतर दिव्य गुण रूपी सेना पुष्ट और सशक्त होगी। प्रकृत श्लोक में इसलिए विद्या को अध्यात्म के लिए परिवार की सामग्री बताया है। ध्यान रहे, ये शास्त्रीय शस्त्र भंडार की हो, ये सामग्री शस्त्र भंडार की हो या खाद्य भंडार की, इसमें प्रचुरता, विविधता, ओजस्विता चाहिए। उत्तम उपासना में इन सब की आवश्यकता है, इसी से समृद्धि आती है। प्राय साधारण साधक उपासना के एक ही रूप को पकड़कर बैठ जाता है, ये उस भोजन की तरह है जिसमें एक ही पदार्थ हो। एक साधक छह महीने तक सिर्फ पपीता फल पर ही निर्भर रहा तो सारा शरीर पीला और दुबला होने लगा। कुछ लोग सिर्फ आलू ही खाते हैं या भात का ही भोजन करते हैं, ये सब रोगी होने के उपाय हैं। भोजन में शरीर के आवश्यक सारे तत्व मिले हों तो पोषण होता है। भगवान कहते हैं पचाम्यन्नम चतुर्विधम, चार प्रकार के खाद्य, भक्ष्य, भोज्य, लेह्य भोजन चाहिए और हर प्रकार में छह तरह के रस, षडरस, मधुर, तिक्त आदि आना चाहिए। भगवान की राजोपचार पूजा में छप्पन भोग प्रसिद्ध हैं। उत्तम उपासना में भी छप्पन प्रकार होना इष्ट है। इतना नहीं हो सकता हो तो कम से कम चार प्रकार का तो होना ही चाहिए। जितना शास्त्रों में विस्तार से प्रतिपादन है, एक जगह का प्रतिमा प्रतिमा पूजा जब स्त्रोत्रादि मध्यमा उत्तमा मानसी पूजा सोहम पूजोत्तमोत्तमा। यह मूर्ति पूजा, मंत्र जप, स्तोत्र पाठ, मानस पूजा और आत्मीय ध्यान का निर्देश है। इसमें किसी का श्रेष्ठ या निकृष्ट बताना तात्पर्य नहीं। प्राय इन सभी को दैनिक उपासना में स्थान देते हैं। चैतन्य स्तर का विकास और उन्नति जैसे जैसे होती है, उत्तरोत्तर उपासना अंग सुलभ और स्पष्ट होते जाते हैं। आचार्य सुरेश्वर भाष्यकार श्री शंकराचार्य के प्रमुख चार शिष्यों में से एक हैं। उनके जीवन में कहा जाता है कि Kashi क्षेत्र के प्रथम दर्शन से वे बहुत प्रभावित हुए थे। भाष्यकार के साथ भारतवर्ष भ्रमण करते हुए दोबारा वहां गए तो अनुभूति और भी अद्भुत हो गई। कुछ समय के बाद वे अपने गुरु से आग्रह करने लगे कि एक बार और Kashi यात्रा की अनुमति दें। देख तो लिया, वही विश्वनाथ सर्वत्र है, वेदांत श्रवण करो आदि बहुत समझाने पर भी वे अपना आग्रह नहीं छोड़ रहे थे। अंततः गुरु की अनुमति लेकर वे Kashi गए। यात्रा से वापस लौटने पर आचार्य प्रवर ने श्री सुरेश्वर से पूछा, पहले दर्शन किए थे उससे अब क्या नूतनता मिली? सुरेश्वर ने गंभीर होकर कहा, भगवान, प्रथम दर्शन में मैंने श्री विश्वनाथ की मोक्ष नगरी को देखा, भव्य मंदिर को, विशाल घाटी को, शांत गंगा प्रवाह को, भक्तों की अपार भीड़ को भी देखा। दूसरी बार जब गया तब ये सब दिखाई नहीं दिए। शास्त्र में जैसा उल्लेख है कि Kashi स्वर्णमयी है, प्रलय में भी अलुप्त है, ऐसी Kashi को दिव्य आभामय सर्वदेवमय क्षेत्र को देखा। तीसरी बार वहाँ जाते ही मेरी चेतना भ्रकुटी में केंद्रित हो गई थी। श्री विश्वेश्वर की सन्निधि में जाते ही मैं ध्यानस्थ हो गया। अब ज्योतिर्लिंग के सिवा और कुछ भी नहीं रहा, देखने वाला भी नहीं रहा। मैं उस वर्णन, उस अनुभव का वर्णन करने में असमर्थ हूँ। हमारे प्रसिद्ध तीर्थ या देवालय को जड़ स्थान, इमारत या संग्रहालय नहीं है। भगवान भाष्यकार ने अपने संक्षिप्त जीवन समय में जीवन समय में भारतोद्धार महाअभियान के प्रमुख मुख्य अंग रूप से देश भर के प्राचीन तीर्थ मंदिर आदि का पुनरुद्धार, पुनः प्रतिष्ठा करवाई, क्योंकि ये हमारे विकास के केंद्र हैं, जहाँ जाकर प्रत्येक साधक अपनी साधना जन्य प्रगति का मापदंड पाता है। भगवान भाष्यकार श्री शंकर सुरेश्वर की बात सुनकर प्रसन्न हुए और Kashi पंचकम स्तोत्र की रचना की। इसमें वे आनंद विभोर होकर गाते हैं, सा काशिकाहम निज बोध रूपा। वास्तव में वो Kashi मैं ही हूँ जो आत्मबोध मात्र प्रकाश रूप है। सोहम पूजोत्तमोत्तमा में सहजतया यहाँ प्रवेश है। सब कुछ अंदर है, बाहर जाने की या करने की क्या जरूरत। ऐसा मानकर बैठ जाने से विकास अवरुद्ध होगा। भारतीय उपासना पद्धति आत्मविज्ञान पर आधारित है और सिद्ध पुरुषों से प्रमाणित है। विधिवत अनुष्ठान होने पर यह अमोघ फलदायक है। महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में हम यहाँ विचार कर रहे हैं तो साधकों को विदित होगा कि इस पर्व के अनुष्ठान में उपवास, जागरण, शिव पूजन, मंत्र जप आदि का समवेत प्रयोग है। इसकी फल स्तुति में से शिव महापुराण अर्बुदाचल के जंगल में रहने वाले गुरुद्रोह नामक भील का इतिहास प्रस्तुत करता है। अनिच्छया, अनजान से और शौच संकल्प आदि अंगों से रहित होकर भी इस भील से संयोगवश महाशिवरात्रि का जो अनुष्ठान हुआ, उससे भील के हृदय में दया, सत्य, त्याग आदि गुणों का उदय हुआ और उसके फलस्वरूप साक्षात भगवान उमा महेश्वर भी आविर्भूत हुए। इस प्रकार के दृष्टांतों के द्वारा हृदय परिवर्तन और शिव दर्शन प्रकट करने की क्षमता उपासना के विशेष प्रयोगों में है, ये बतलाया गया है। शिव पुराण में साक्षात शिव जी का वचन है, लोकम लिंगात्मकम ज्ञात्वा लिंगे योर्चयते हि माम नमे तस्मात् प्रियतरः प्रियो वा विद्यते ततः। शिवलिंग में ही पूजन का विधान है, विग्रह का प्रयोग श्रेष्ठ नहीं माना है, क्योंकि शिव पिंडी में समस्त विश्व का प्रतीकत्व है। सारे विश्व की शिव पिंडी में भावना करते हुए मेरी पूजा करने वाला ही मेरा प्रिय भक्त है।
उससे अधिक मेरी प्रीति का कोई और उपाय नहीं है। आचार्य शंकर भी एक जगह कहते हैं, हे भवानी पति, आपकी पूजा करने की सच्ची कोशिश में मैं स्वयं शिव रूप धारण कर लेता हूँ। आपका नाम संकीर्तन करता हूँ तो निश्चय ही आपकी सन्निधि महसूस होती है। आपके भक्तों के साथ बैठकर संभाषण, विचार विमर्श करते समय ऐसा लगता है कि हम कैलाश में हैं, चराचर संसार आपका कलेवर है। ऐसा ध्यान करता हूँ तो सायुज्य मुक्ति सिद्ध हो जाती है। और कुछ करने की क्या जरूरत है। उपासना के बल से सारूप्य, सामीप्य, सलोक्य आदि मुक्तियों का अनुभव इसी लोक में हो जाता है। निष्ठा और तीव्रता चाहिए। इस प्रसंग में Kashmir की प्रसिद्ध शैव संत लल्लेश्वरी का दृष्टांत स्मरणीय है। लोग इसको स्नेहवश लल्ली कहते थे। बाल्यकाल से ही पंडित श्रीकंठ से पंचाक्षरी मंत्र दीक्षा प्राप्त कर ईश्वर भक्ति में तल्लीन रहती थी। अल्प उम्र में प्राप्त वैधव्य को आशीर्वाद मानकर वो गृह त्याग पूर्वक सर्वतोभावेन साधना में तत्पर हुई। उस समय के क्षत्रिय सभी संत मुसलमान पीर हों या शैव सिद्धांत के पंडित हों, उसकी उच्चतर अध्यात्म स्थिति की सराहना करते थे। एक बार भ्रमण करती हुई लल्ली अपने पूर्वाश्रम के गांव में श्रीकंठाचार्य से मिली। आचार्य ने पूछा, तुम कहाँ तक सिद्ध हुई? नम्र स्वर में लल्ली ने उत्तर दिया, आप गुरु हैं, आप परीक्षा करके देख सकते हैं, मैं क्या जानूं। गुरु भी तैयार हो गए। एकांत साधना कुटीर में उसे ले जाकर अनाज रखने के बड़े मिट्टी के हंडे कुसूल में उसे खड़ा कर दिया और कुसूल के ढक्कन को उसके सिर पर रख दिया और कहा, एक पक्ष तक तुम निराहार निश्चल होकर यहीं रहोगी और मन को शिव में समाहित करोगी, मैं आकर देखा करूंगा। श्रीकंठ चले गए। पंद्रह दिन के बाद अमावस्या थी। जाकर कुटिया का ताला खोलकर अंदर देखा तो कुसूल पर ढक्कन बैठा था। उसको उठाकर देखा तो लल्लेश्वर के शरीर की जगह चमकता तेजोमय एक पारद पिंड मात्र दृष्टि गोचर हुआ। अत्यंत विस्मित होते हुए आचार्य रोज उस पारद लिंग शरीर पर शिव अभिषिक्त दूध से सिंचन करते रहे। धीरे धीरे लल्ली का शरीर बढ़ने लगा और पूर्णिमा पर पूरा रूप पूर्ववत प्राप्त हो गया था। ये तो तन्मयता और योग शक्ति की पराकाष्ठा है, विशुद्ध भक्ति का ही ये प्रभाव है। भारत के इतिहास में इस सिद्धों की परंपरा आज तक इसको निरूपित करती आई है। सजीव केवल शिव, मन का संकल्प सशक्त और शिवमय हो तो जीते जीते शरीर का बंधन भी नहीं रहता। पाशमुक्त जीव की शिवता का प्रत्यक्ष अनुभव होता है। उस शिव दृष्टि में जीवन का प्रत्येक अनुभव एक पुष्प गुच्छ है, चैतन्य का सौरभित सुंदर विकास है। संवित समुच्चय, इन्हीं से हम आत्मेश्वर शिव की अर्चना करते रहें। यही महाशिवरात्रि का रहस्य है।
इस अध्याय के पश्चात संहरण शीर्षक से स्वामी जी लिखते हैं, संस्मरण से इस पुस्तक को प्रारंभ किया था, संग्रहण से समाप्त करना उचित होगा। वेदांत परंपरा में उपक्रम उपसंहार एक होना चाहिए और उस एकता में ही पूरी प्रक्रिया का विस्तार का तात्पर्य प्रमाणित होता है। स्मरण उसका होता है जो बीत गया है, संस्मरण का विषय ऐसा है जो कुछ बीत गया पर बहुत कुछ अंश में अभी भी हमारे पास है। इस प्रकार हरण में हट जाने या खो जाने का अर्थ है। संग्रहण उसको कहते हैं जहाँ पदार्थ अपने मूल तत्व में लीन होता है। ईश्वर सृष्टि करते हैं तो संहार भी, क्योंकि उनके लिए उनके सिवा अन्य कुछ है ही नहीं। अपने में से सृष्टि की कल्पना करते हैं और अपने में ही उसे समेट लेते हैं। ये संहरण है। स्थूल उदाहरण के लिए पेड़ में से हरे भरे पत्तों को काटकर कोई ले जाता है तो हरण हुआ। यदि वे पत्ते पेड़ में ही अपनी यात्रा पूरी करके जीर्ण होकर नीचे गिरकर उस भूमि में घुल जाते हैं तो संहरण हुआ। पर यहाँ भी विशाल दृष्टि से देखें तो पेड़ से तोड़कर जिस पत्ते को ले गए थे वो कहीं तो गिरेगा भूमि में, बकरी के पेट में या कहीं भी जाएगा तो वहां पच पच कर वापस उन पृथ्वी जल अग्नि में जला जाएगा जहां से पत्ता उत्पन्न हुआ था। अतः मानना पड़ेगा कि जगत में सर्वत्र संहरण की प्रक्रिया चल रही है। प्रारंभ में मैंने कहा कि चैतन्य भाई के निधन में हमने एक सुपात्र को खोया, ये व्यष्टि की व्यक्तिगत दृष्टि से कहा गया है। सृष्टि की दृष्टि में सब कुछ हमेशा रहता ही है। श्री कृष्ण इसी जीवन तत्व के प्रतिपादन से गीतोपदेश प्रारंभ करते हैं। हे अर्जुन, तुम, मैं और ये दुर्योधन आदि विपक्षी राजा सबके सब पहले भी थे, आगे भी रहेंगे। जीवन वृक्ष के रूप बदलते हैं, मूल में वो अश्वत्थम अव्ययम है। प्रवचन माला के प्रारंभ में ही पर्ण का दृष्टांत बताया था, वापस उसी को ले रहे हैं। गीता के अनुसार व्यक्ति के जीवन में इच्छाएं पर्ण की तरह उगती आती जाती हैं, परंतु समष्टि को लें तो कहना पड़ेगा कि ईश्वर की इच्छा ही मूल है, जिसमें से सृष्टि वृक्ष उगता है और उसमें अनेक कोटि ब्रह्मांडों की अविरल पंक्ति पंक्तों पत्तों की तरह खिलती है और झड़ जाती है। ईश्वर के लिए मेरा जीवन भी एक पत्ता ही है, पर क्या मैं उसको जान पाता हूं? जान लेता हूं तो मेरा जीवन का भी संग्रहण ही होगा। ये तभी संभव होगा जब मेरी इच्छाएं ईश्वर की सृष्टि मूल कामना के साथ जुड़ जाती हैं, एक लय हो जाती हैं। उपयुक्त सारे विवेचन में हम इसी लय साधना की बात कहते आए हैं। साधारण विचारवान मनुष्य अपने प्रियजन की मृत्यु पर सोचने लगता है कि ये जीवन क्या है, तो जीव कहाँ चला गया है इत्यादि। पर महाविचारशील व्यक्ति अपने ही जीवन के उदय विलय के बारे में विचार विमर्श पहले से ही प्रारंभ कर लेता है, नचिकेता की तरह। इसलिए स्मृतिकारों ने कहा, गृहीत केशेषु मृत्युना धर्म आचरेत। मौत तुम्हारे केश को पकड़कर खड़ी है, ऐसा समझकर धर्म का आचरण करो। ये तो धर्म की बात है, हमारा तो आत्मा का प्रसंग है। अध्यात्म साधक को मृत्यु साक्षात गुरु है।
हमारा सारा जीवन उनकी ही शिक्षा है। शरीर पात तो परीक्षा की घड़ी है, इसमें अनुत्तीर्ण हो तो फिर से परीक्षा देनी पड़ेगी। उसके लिए लय प्रक्रिया पाठ्यक्रम रूप से वेदांत शास्त्र में रखी गई। संवित साधक उसका प्रतिदिन अभ्यास करता है, चाहे पूजा के पूर्व भूत शुद्धि के नाम से या अष्टांग योग में धारणा के नाम से, हमारे संवित सपर्या आदि प्रकाशनों में या किसी भी योग ग्रंथ में इसका विवरण मिलेगा। शरीर के उपादान सामग्री रूप पंचभूतों में स्थूलतम पृथ्वी को लेकर सूक्ष्मतम आकाश तक एक एक तत्व को उत्तरोत्तर तत्व में लीन होते हुए धारणा करते हैं और आकाश को भी चैतन्य आत्मा में लीन करके अनंत चैतन्य में स्थित हो जाते हैं। इसका अभ्यास हो तो शरीर पात के समय भी इसको लेकर मृत्यु का स्वागत कर सकते हैं। ईश्वर की संग्रहण लीला के लिए यह उपयुक्त स्वर संगीत बनेगा। ईशावास्योपनिषद के अंतिम मंत्रों में अध्यात्म साधना संपन्न साधक की अंतिम प्रार्थना का सुंदर सार गर्भित वर्णन है। इसमें जीवनेश्वर जगत साक्षी को गुरु रूप से साधक आवाहित करता है। सूर्य एवं अग्नि नामों से उसका संबोधन करते हुए अपने सारे जीवन क्रम को एवं उसके परम लक्ष्य अखंड आत्मानुभूति की आकांक्षा को उन गुरु चरणों में समर्पित करता है। किसी स्वजन की मृत्यु पर इसका और कठोपनिषद कथित नचिकेता उपाख्यान का पाठ किया जाता है। संवित साधक अपने लिए रोज इसका पाठ करेगा तो उत्तम रहेगा। ईशावास्य मंत्रों का सरल अनुवाद प्रस्तुत कर उस प्रार्थना भाव से ही इस ग्रंथ को संपूर्ण करते हैं। Nitya Nutan पुस्तक शुक्ल यजुर्वेदीय प्रार्थना। ॐ हिरण्यमयेन पात्रेण सत्यस्यापि हितं मुखं तत्त्वं पूषन्न पावृणु सत्यधर्माय दृष्टये पूषन्नेकर्षे यमसूर्य प्राजापत्यव्यूह रश्मिन् समूह तेजो यत्ते रूपं कल्याणतमं तत्ते पश्यामि योऽसावसौ पुरुषः सोऽहमस्मि वायुर्नलिममृतमथेदं पस्मान्तं शरीरम्। ॐ क्रतोस्मर कृतं स्मर क्रतोस्मर कृतं स्मर अग्निनय सुपथाराये अस्मान् विश्वानि देववयुनानि विद्वान् योऽद्यमस्जूराणमेनो भूयिष्ठां ते नम उक्तिं विधेम। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। सब जीवों को पुष्टि देने वाले हे सूर्य, परम सत्य का मुखमंडल हिरण्मय पात्र से ढका हुआ है, उसे आप हटाइए ताकि मैं जो जीवन भर धर्म का पालन करता रहा हूं अब सत्य का साक्षात दर्शन कर सकूं। हे सूर्य, आप एकांत में गतिशील हैं, प्रजाओं की उत्पत्ति आपसे है, सबको अपने शासन में रखते हुए उनको गति देने वाले आप हैं। आपकी ऊर्जा की रश्मि चारों तरफ प्रसारित है।
वे कल्याणकारी अवश्य हैं, पर वे आपके जिस कल्याणतम रूप को आवृत किए हुए हैं उसका मैं दर्शन करने का इच्छुक हूँ, अधिकारी भी हूँ। क्योंकि मुझे इस परोक्ष ज्ञान का निश्चय हो चुका है कि जो आदित्य मंडल में पुरुष है वही मैं हूँ। कृपा कर आप संसार रूपी अपने किरण जाल का संग्रहण करें और मुझे अपने कल्याणतम सत्य का दर्शन दें। ये मेरा प्राण उस महाप्राण वायु से जुड़ा हुआ है जो शाश्वत रूप से ब्रह्मांड को धारण करता है। मेरा प्राण उस महाप्राण में लीन होने का समय आएगा तो ये शरीर टूटने लगेगा, उसको अंत्येष्टि यागा नला में आहुति रूप से अर्पित किया जाएगा और ये मेरा शरीर भस्म मात्र रह जाएगा। पर मैं योगानल से मैं अपनी चेतना को अर्पित कर रहा हूँ। हे ओंकार रूप परमात्मा, आप मेरे समस्त जीवन कर्म और संस्कारों के साक्षी हैं। उनको देखते हुए मेरी आत्मा को आगे बढ़ने के लिए, पुष्टि संतुष्टि संपन्न होने के लिए संवित मार्ग पर ले जाना, मेरे से कोई पाप आचरण हुआ हो तो उन सबको दग्ध कर देना, क्योंकि मैं आपका उपासक हूँ और रहूंगा। बार बार आपको मेरा नमस्कार, तन मन वाणी से मैं आपको नमन अर्पित करता हूँ। ओम शांति शांति शांति। तो इस प्रकार स्वामी जी की कृपा से Nitya Nutan पुस्तक का अंतिम अध्याय Pashupati का पठन करने का अवसर आपके साथ जो मुझे मिला, तो स्वामी जी के चरणों में बारंबार प्रणाम करते हुए आपका भी धन्यवाद। और पुनः यह सूचना दोहराते हुए कि इस वीडियो के Link में बाकी के जो पूर्व के अध्याय हैं उनका भी वीडियो Link दिया गया है। साथ ही संवित संवाद नाम की वो वेबसाइट जहां से स्वामी जी की महत्वपूर्ण पुस्तकें, संवित साहित्य को डाउनलोड किया जा सकता है, पढ़ने के लिए प्राप्त किया जा सकता है, ये सूचना भी आप तक पहुंचाते हुए जीवन में सबका कल्याण हो, आपके जीवन में पूर्णता प्रकटित हो, ऐसी प्रार्थना के साथ पुनः पुनः धन्यवाद। ओम नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव। स्वामी जी महाराज की जय, अर्बुदे मात की जय, जय बोलो श्री सोमेश्वर महादेव की जय, जय श्री कृष्णा, जय गुरु।